Hello friends, welcome to our ready exam YouTube channel. आज रसायन विज्ञान के 51 लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ हम हाजिर हैं। ये प्रश्न आपके विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित हो सकते हैं। आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब का पेपर दे रहे हैं तो उस पर लगभग लगभग आपके चार से पाँच प्रश्न रसायन विज्ञान के पूछे जाते हैं। और अगर आपने पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म अप्लाई किया है तो उस पर भी रसायन विज्ञान से संबंधित 25 क्वेश्चन पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओपन कर लीजिए। आइए वीडियो का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, परमाणु नाभिक के अवयव होते हैं तो प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। परमाणु नाभिक के जो अवयव होते हैं वो प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा फोटॉन में से वह जो एटम का भाग नहीं है, तो फोटॉन आपका एटम का भाग नहीं है। एटम मीन्स परमाणु, परमाणु का भाग फोटॉन नहीं होता है। परमाणु में सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। इसके बाद अगला प्रश्न है, परमाणु नाभिक खोजने का श्रेय किसे जाता है? तो रदरफोर्ड को परमाणु नाभिक खोजने का श्रेय जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, परमाणु में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। कब की थी? 1932 में। ये क्वेश्चन RRB, NTPC और group D एग्जाम पर कई बार पूछा गया है, तो आप इसे थोड़ा सा बहुत अच्छे से देखिएगा। वैसे इस वीडियो में सभी प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए सावधानी से देखते जाइए। इसके बाद अगला प्रश्न है, जीरो द्रव्यमान होता है तो न्यूट्रिनो का, किसका? शून्य द्रव्यमान न्यूट्रिनो का होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, आंशिक आवेश होता है तो क्वार्क, आंशिक आवेश होता है तो क्वार्क का आंशिक आवेश होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, परमाणु में कक्षा को भरने का क्रम नियंत्रित होता है तो आफबाउ सिद्धांत के द्वारा, आफबाउ का सिद्धांत है उसके द्वारा परमाणु में कक्षा को भरने का क्रम नियंत्रित किया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, रासायनिक तत्वों के अणु के संदर्भ में, रासायनिक तत्वों के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है तो अभिन्यास से। चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध किससे है आपका? अभिन्यास से। इसके बाद अगला प्रश्न है, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो उस तत्व की द्रव्यमान संख्या होगी तो चार। कितनी होगी उस तत्व की द्रव्यमान संख्या?
चार। इसके बाद अगला प्रश्न है, परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है उसे क्या कहते हैं? तो समस्थानिक। समस्थानिक में क्या होता है? प्रोटॉनों की संख्या समान होती है लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप बहुत ही गौर से देखिए और समझिए और याद करने का प्रयास कीजिए। ये सभी प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके बाद अगला प्रश्न है, रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है तो गाइगर काउंटर द्वारा। जो रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है वो गाइगर काउंटर के द्वारा मापी जाती है। रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? तो बेकुरल ने। रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार बेकुरल ने किया था। पानी में चीनी का घुलना उदाहरण है तो भौतिक परिवर्तन का। किसका है फ्रेंड्स? भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है पानी का चीनी में घुलना। इसके बाद अगला प्रश्न है, जल का वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो भौतिक परिवर्तन। जल का वाष्प में परिवर्तन भौतिक परिवर्तन कहलाता है। इसके बाद अशुद्धियों के कारण द्रव्य का क्वथनांक बढ़ जाता है। जब भी आप द्रव्य पर कोई अशुद्धि मिला देते हैं तो उसका जो क्वथनांक होता है वह बढ़ जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन। आप ठोस कपूर से कपूर क्या करते हैं? वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन कहते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व तो आपका हाइड्रोजन होता है। विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व हाइड्रोजन होता है। हाइड्रोजन का संकेत H से डिनोट किया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध मूल तत्व तो सिलिकॉन। ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक मूल तत्व होता है आपका सिलिकॉन। इसके बाद अगला है, रेत, हीरा, संगमरमर तथा शक्कर में से मूल तत्व तो हीरा। मूल तत्व क्या है आपका? हीरा। इसके बाद अगला प्रश्न है, हीरे की खनिजीय बनावट होती है तो कार्बन। हीरे की जो खनिजीय बनावट है वह आपका कार्बन होता है। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है तो यूरेनियम। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व यूरेनियम। इसके बाद मोती की रासायनिक संरचना है तो कैल्शियम कार्बोनेट। मोटी, मोती की रासायनिक संरचना कैल्शियम कार्बोनेट। इसके बाद अगला प्रश्न है, मोती के मुख्य अवयव किसके फ्रेंड्स? मोती के मुख्य अवयव होता है एरागोनाइट और कांचियोलिन। क्या होता है? एरागोनाइट और कांचियोलिन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माणिक और नीलम रासायनिक रूप से जाने जाते हैं तो एल्युमिनियम ऑक्साइड के रूप में। माणिक और नीलम किसके लिए जाने जाते हैं रासायनिक रूप से? एल्युमिनियम ऑक्साइड के रूप में। इसके लिए इसके बाद अगला प्रश्न है, सोडियम धातु का संचयन किया जाता है तो केरोसिन में। मिट्टी का तेल जो होता है उस पर सोडियम धातु का संचयन किया जाता है, केरोसिन बोलते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो 24 कैरेट का, 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सोने को घोला जा सकता है तो अम्लराज में। किस पर घोला जा सकता है? अम्लराज में सोने को घोला जा सकता है। चूना पत्थर का रासायनिक नाम होता है तो कैल्शियम कार्बोनेट। जो चूना पत्थर होता है उसका रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से कैल्शियम सल्फेट होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से कैल्शियम सल्फेट होता है। मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो थोरियम का। मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। इसके बाद ऊष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक तो माइका होता है फ्रेंड्स। क्या होता है? माइका। ऊष्मा का चालक होता है जिस पर ऊष्मा तो प्रवाहित हो सकती है लेकिन विद्युत को प्रभावित नहीं किया जा सकता है, उसे हम माइका बोलते हैं। माइका आपको बता दें, यह आपके जो प्रेस होता है, जो आप कपड़ों पर करते हैं, उस पर नीचे पाया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, लोहा प्राप्त किया जाता है तो हेमेटाइट से। लोहा किससे प्राप्त किया जाता है? हेमेटाइट से। एल्युमिनियम बनाने के लिए प्रयोग होता है तो बॉक्साइट का, या एल्युमिनियम का अयस्क की बात करें तो आपका बॉक्साइट। इसी प्रकार लोहा का अयस्क तो आपका हेमेटाइट। इसके बाद अगला प्रश्न है, कांसा मिश्र धातु है तो तांबा एवं टिन की। जो कांसा मिश्र धातु होती है वह तांबा एवं टिन की मिश्र धातु है। टाका एक मिश्र धातु है तो ये किसकी किसकी? टिन तथा सीसे के मिश्र धातु आपकी कौन है? टाका। इसके बाद जर्मन सिल्वर में चांदी कितने प्रतिशत होती है? तो जीरो प्रतिशत, यानी कि शून्य प्रतिशत। जो आपका जर्मन सिल्वर, जिसे रोल्ड गोल्ड भी बोला जाता है, जर्मन सिल्वर को रोल्ड गोल्ड भी बोलते हैं, और उस पर जो चांदी होती है वह एक भी चांदी नहीं होती है, मतलब कि जीरो परसेंट। इसके बाद अगला प्रश्न है, पीतल मिश्र धातु है तो तांबा एवं जस्ता की। पीतल मिश्र धातु है तांबा एवं जस्ता की। पीतल का रंग हवा में हल्का पड़ जाता है, यह किसकी कारण? तो हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण आपका पीतल का रंग हल्का पड़ जाता है। पीतल की जो चमक होती है, जो आप जब उसको हवा में रख देते हैं या धूप में रख देते हैं तो उसकी चमक चली जाती है, तो वह हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है तो कार्बन की मात्रा, अगर हम कार्बन की मात्रा को बढ़ा दें तो स्टील की जो कठोरता है वह बढ़ जाती है। इसके बाद धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु है तो क्रोमियम। जो अगर आप धब्बा रहित कोई लोहा बनाने के लिए सोचते हैं तो उस पर आपको एक महत्वपूर्ण धातु मिलानी पड़ेगी, तो वह आपका क्रोमियम है। इसके बाद अगला प्रश्न है, जंग लगने पर लोहे के भार में क्या प्रभाव पड़ता है? तो बढ़ जाता है। फ्रेंड्स, जब भी कभी लोहे पर जंग लग जाता है तो वह जो उसका भार होता है, जो उसका वजन होता है, वह क्या होता है? बढ़ जाता है। अगर आपका लोहा 50 ग्राम है और अगर उस पर जंग लग गया तो वो आपका बावन ग्राम का हो जाएगा या आपका 55 ग्राम का हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार ग्राम कम से कम जंग लगने से उसका वजन बढ़ ही जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, कार्बन की मात्रा सर्वाधिक किस लोहे में होती है? तो ढलवा लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है और सबसे कम किस पर होती है? तो पिटवा लोहे पे। इसके बाद अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ बोलते हैं। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को CO2 को शुष्क बर्फ बोलते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो पानी। जब आप हाइड्रोजन को जलाएंगे तो आपका पानी बनेगा। भारी जल की खोज की थी, भारी पानी की खोज की थी आपका एच सी उरे ने। किसने की थी? एच सी उरे ने। भारी जल का जो सूत्र होता है डी टू ओ। भारी जल का सूत्र क्या होता है? डी टू ओ। इसके बाद अगला है, जल के लिए पीएच मान। जल के लिए आपका जो पीएच मान होता है वह सात होता है। शुद्ध जल के लिए पीएच मान सात, और अगर ऐसे जल के लिए आ जाए तो आप लगभग सात वाला ऑप्शन चूज करिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, पानी का शुद्धतम रूप होता है तो वर्षा का जल। जो पानी का शुद्धतम रूप होता है वह वर्षा का जल होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सामान्यतः गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है? तो हीलियम गैस। सामान्यतः गुब्बारे में हीलियम गैस। जो बच्चे गुब्बारे या मेलों में बेचते हैं गुब्बारे, तो उस पर जो गैस भरी होती है वह हीलियम गैस भरी होती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, वायुयान के टायरों में भरने के लिए प्रयुक्त गैस तो नाइट्रोजन गैस। जो आपके वायुयान या एरोप्लेन्स होते हैं उस पर, उसके टायरों पर जो गैस भरी जाती है वह आपका नाइट्रोजन गैस होती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अश्रु गैस। तो अश्रु गैस आपका अमोनिया होता है। अश्रु गैस क्या होता है? अमोनिया। और अमोनिया का जो सूत्र होता है वो होता है आपका एन एच थ्री। इसे आप अश्रु गैस बोलते हैं। अमोनिया का सूत्र होता है एन एच थ्री, जो आपका अश्रु गैस है। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे बेल आइकन को ओपन करें, जिससे हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। Thanks for watching.